हलो एन वेलकम मैं इशानेगी और आप मेरे साथ देख रहे हैं कमाल सुन्दगी टेलिविजिन का बहु चर्चित कॉमिटी शो तारक महता का उल्टा चश्मा दर्शकों को काफी पसंद आता है इस शो को लोग अपने परिवार के साथ बड़े चाओ से देखना पसंद करते हैं इस शो की सबसे अच्छी बात ये है कि से हर उम्र के दर्शक देखना पसंद करते हैं ये शो जितना पॉपिलर है उससे कई जादा पॉपिलर इसमें काम कर रहे कलाकार है और आज हम इस विडियो में उनी में से एक कलाकार तारक महता यानि की सैलेश लोढ़ा के जड़ी के बारे में जानेंगे पर होता रहता था जिस वज़े से सैलेश कभी एक जगा पर नहीं रह पाया इनकी मा को लिखना पढ़ना काफी पसंद था और उनकी हिंदी में काफी रुची थी इसके चलते सैलेश का भी हिंदी के प्रती रुझान बढ़ता चला गया सैलेश लोढ़ा ने B.S.C की और उसके बाद मार्किटिंग में पोस्ट ग्रेजुएशन की पढ़ाई पूरी की कुछ समय जोदपुर रहने के बाद वे मुंबई चले आये उंबई में रहे कर एक्टिंग की क्लास लेना शुरू किया और कवी के तौर पर पहचान बनाने के साथ-साथ एक एक एक्टर के रूप में भी अपनी पहचान बनाए सैलेश लोढ़ा की पतनी का नाम स्वाती लोढ़ा है स्वाती भी एक लेखी का है उन्होंने भी कई किताबे लिखी है इन दोनों की एक बेटी है जिनका नाम स्वरा है सैलेश लोढ़ा ने अपने करियर की शुरुआर साल 2007 में कॉमेडी सरकस से की इसके बाद वे कुछ समय के लिए कॉमेडी का महा मुकाबला में देखे एक बार सैलेश सेंड एंड्रियूस कॉलेज में लाइफ परफॉमेंस दे रहे थे उसी दोरान उन पर नज़र तारक महता का उल्टा चश्मा के डिरेक्टर असित मोदी की पड़ी असित मोदी सैलेश के पफॉमेंस से इतना ज़ादा खुश हुए कि उन्होंने पहली बार में ही सैलेश को अपने कॉमेडी शो तारक महता का उल्टा चश्मा में तारक महता का रोल आफर कर दिया साल 2008 से सब तीवी के कॉमेडी शो तारक महता का उल्टा चश्मा में अपनी पारी की नई शुरुवात की तारक महता का उल्टा चश्मा ने देश विदेश में इस قदर अपनी छाप छोड़ी कि हर उमर के दर्शक इस कॉमेडी शो के मुरीद हो गए इस शो के बीच में वे साल 2012 से 13 में सब टीवी पर प्रसारित होने वाले रियालिटी स्टैंड अप कॉमेडी शो वाह वाह क्या बात है में प्रेजेंटर के तौर में काम किया सैलेश लोड़ा ने अपनी जिन्दगी के 14 साल सब टीवी के कॉमेडी शो तारक महता का उल्टा चश्मा को दिये लेकिन अब इन्होंने शो को अलविदा कह दिया है दरसल सैलेश तारक महता के कॉन्ट्राक्ट से खुश नहीं थे उनकी डेट्स को सही तरीके से इस्तमाल में नहीं किया जा रहा था इस शो के चलते सैलेश अपने कई अन्य प्रोजेक्स के प्रस्ताव को गवा चुके थे लेकिन अब वो अपने करियर में कुछ बड़ा करना चाहते हैं और कोई भी मौके को गवाना नहीं चाहते इसलिए अन्स सभी बातों को ध्यान में रखते उन्होंने शो को छोड़ने का फैसला किया ऐसी ही प्रेणा दायक कमाल वीडियो के लिए देखते रहे कमाल जिंदगी प्लीज लाइक शेर एंड सब्सक्राइब